Hello everyone, this is Sakshi Vishnoi, welcome to Social School. तो इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे हमारी जो क्लास ट्वेल्थ economics है, इसमें जो बुक है मैक्रो economics, उसका जो चैप्टर टू है national income accounting, उसके फुल चैप्टर एक्सप्लेनेशन का पार्ट टू। पार्ट वन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने जो वेरियस बेसिक कंसेप्ट्स हैं मैक्रो economics के वो सारे समझे थे कि वो क्या होते हैं। I guess आप लोगों ने वो वीडियो देख लिया है। इफ इन केस अगर नहीं देखा हो तो पहले जाकर उस वीडियो को देख लीजिए, because जब तक आप लोगों को पता नहीं चलेगा कि किस पर्टिकुलर टर्म का क्या मतलब है तब तक आप आगे की चीजें नहीं समझ पाओगे। तो अगर वो video by any chance skip हो गया हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं विद our part टू, जिसमें हम लोग basically circular flow of income को देखेंगे, types of circular flow of income को देखेंगे, उसके बाद में कुछ national income एग्रीगेट्स जो हैं, जो वेरियस national income एग्रीगेट्स हमारे पास में, उनके बारे में देखेंगे कि वो कौन-कौन से होते हैं, उन्हें उनका मतलब क्या होता है, ये सारी चीजें। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से, that would be circular flow of income. ठीक है, so meaning and phases of circular flow of income पर आते हैं। अब देखो, एकदम जो है टॉपिक के जो टर्मिनोलॉजीज है उस पर जाने से पहले अगर जो टॉपिक का मत, जो टॉपिक हमारे पास में है, अगर उसको हम पूरा डिफाइन करें तो आधा जो है उसका एक्सप्लेनेशन हमें यही मिल जाएगा, अंडरस्टैंडिंग जो है हमारी वो यहीं पर क्या हो जाएगी, बिल्ड हो जाएगी। तो क्या पर्टिकुलर टॉपिक है स्टूडेंट्स हमारे पास में, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। इसका मतलब क्या हो रहा है कि कोई इनकम है जिसका हमें सर्कुलर फ्लो बताना है, right. Like for an example, ये कोई ए, वी वुड से कि ए कोई भी एक इंस्टीट्यूट है या कोई भी पर्सन है, कोई भी पर्टिकुलर सेक्टर है जहां से क्या हुई है, इनकम स्टार्ट हुई है, ठीक है, और फिर ये इनकम यहां तक गई, फिर वापस आई, फिर इधर आई, तो मतलब कि यहां से इनकम जनरेट होकर वापस इनकम यहां तक पहुंचती है, उस, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। अब ये पूरा फिनोमिना होता क्या है या कैसे होता है, किन सेक्टर्स की हम लोग बात कर रहे हैं, उस चीज को हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। सबसे पहले जो है इसकी जो डेफिनेशन जो आप लोगों के बुक्स वगैरह में दी है, उस डेफिनेशन के थ्रू चलते हैं कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या होता है। So it refers to cycle of generation of income in the production process, its distribution among the factors of production and finally its circulation from household to firms in the form of consumption expenditure on goods and services produced by them. अब यहाँ पर ये जो टर्म्स हैं हाउस होल्ड, फर्म्स, I guess इनका मतलब आप लोगों को जो है पता होगा अच्छे से। रीजन बीइंग हम लोग इन्हें पहले पढ़ चुके हैं और मैं ये अज्यूम कर रही हूँ कि आप पुराने वीडियोस ऑलरेडी देख चुके हो, ठीक है। तो हाउस होल्ड्स कौन होते हैं? हाउस होल्ड्स जो है वो कंज्यूमर्स होते हैं, प्लस हाउस होल्ड्स वो भी होते हैं जो अपनी फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ताकि जो है वो प्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प कर सके, ठीक है। फर्म्स क्या होती है? फर्म्स होती है जो प्रोड्यूसिंग यूनिट्स होती है, ठीक है। Those units are termed as firms. All right, then उसके बाद में इसके अलावा और क्या-क्या चीज है हमारे इस पर्टिकुलर डेफिनेशन में। सबसे पहले है cycle of generation of income. सबसे पहले इनकम क्या होती है? सबसे पहले इनकम होती है जनरेट, ठीक है। कोई भी चीज बनेगी उसी के बाद तो वो सर्कुलेट होगी, तो सबसे पहले जो है आपकी इनकम जनरेट होती है, उसके बाद में ये जो इनकम है इसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। और फिर जिन्हें भी ये इनकम डिस्ट्रीब्यूट की गई है वो क्या करते हैं, वो उसे डिस्पोज ऑफ करेंगे। दैट मीन्स वो जो है उससे स्पेंडिंग करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कोई एक पर्सन है ए, इसने क्या किया है, इसने प्रोडक्शन किया है, या वी वुड से कि ए को हम क्या मान ले, फर्म्स मानते हैं, तो इससे ज्यादा जो है क्लैरिटी मिलेगी आप लोगों को। जो ए है वो क्या है, वो है फर्म। ऑल राइट, फर्म में क्या होता है स्टूडेंट्स, फर्म में होता है प्रोडक्शन। अब इस प्रोडक्शन को करने के लिए वेरियस जो है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन यहाँ पर अप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है। मैं इन शॉर्ट लिख रही हूँ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को एफओपी, ठीक है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ने जो है क्या किया है, इस प्रोडक्शन प्रोसेस को कंप्लीट किया है। अब ऑब्वियस सी बात है कि अगर यहाँ पर किसी ने भी जो है अपनी जो है सर्विस प्रोवाइड की है तो वो पर्सन क्या करेगा, या वो जो भी पर्टिकुलर चीज है वो क्या करेंगे, उन्हें क्या चाहिए होगा, इन रिटर्न जो है इनकम चाहिए होगी, राइट। दैट मीन्स कि अगर मैं आज किसी के लिए काम कर रही हूँ तो मैं क्यों करूंगी, क्योंकि वो पर्सन मुझे पे कर रहा होगा, इसीलिए हम काम करेंगे। तो ये जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है इसमें बेसिकली अगर हम मेजरली लें तो जो लेबर वाला हमारा सेक्शन है उससे आप लोगों को ज्यादा इसे समझ में आएगा, ठीक है। इन लोगों ने अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की है, तो अब ये इन्होंने अपनी सर्विसेज क्यों प्रोवाइड की है, ताकि ये जो फर्म ए है ये इन्हें जो है इनकम दे। All right, that means income जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करे वो मुझसे। ऑल राइट, अब देखो ये जो प्रोडक्शन हुआ है स्टूडेंट्स, ये एक काइंड से क्या है, ये एक काइंड से है इनकम जनरेशन। यहाँ पर जो है इनकम जनरेट हुई है। ऑल राइट, अब यहाँ पर जो है काम करवाया फर्म ए ने, तो फर्म ए ने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट कर दी जो भी इनकम थी वो लेबर को। अब लेबर क्या उस पर्टिकुलर मनी को सिर्फ अपने पास में रख के रखने वाला है? नहीं, हम अर्न करते हैं तो हम स्पेंड भी करते हैं, राइट। तो यहाँ पर in the very first phase जो है आपका जो इनकम है वो क्या हुई है, जनरेट हुई है। उसके बाद में इस पर्टिकुलर फेज पर जो इनकम है वो हुई है डिस्ट्रीब्यूट।
ऑल राइट और फिर उसके बाद में ये जो लेबर है, ये लेबर क्या करेगा? ये लेबर उस इनकम को डिस्पोज ऑफ करेगा, ठीक है। ये जो लेबर है ये वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदेगा और जब वो चीजों को खरीद रहा है तो वो क्या कर रहा है, वो स्पेंड कर रहा है उसकी जो मनी है उसे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होने वाला है, अब यहाँ पर जो है लेबर डिस्पोज करने वाला है उसकी इनकम को। अब ये जो डिस्पोज की है इनकम, ये वापस कहाँ पर जाएगी? ये वापस जाएगी इस फर्म के पास में। कैसे जाएगी? सिंपल सी बात है, जो इस लेबर ने गुड्स एंड गुड्स को खरीदा है, ठीक है, कोई भी सर्विसेज को लिया है उसने, तो वो प्रोड्यूस किसने की है? वो प्रोड्यूस की है फर्म ए ने। अभी यहाँ पर सिर्फ इतना ध्यान रखो, मतलब कि समझने के पर्पज से ये समझो कि हमारे पास में पूरी इकोनॉमी में सिर्फ और सिर्फ एक ही फर्म है और सिर्फ यहाँ पर जो है लेबर वर्क कर रहे हैं, सिर्फ यहीं से क्या हो सकती है, इनकम जनरेट हो सकती है, ठीक है। सो, यहाँ से जो है ये जो लेबर ने डिस्पोज ऑफ की है, दैट मींस एक्सपेंडिचर इनकर किया है, तो वो गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने में क्या है। तो अल्टीमेटली यहाँ से जो मनी है वो वापस कहाँ जाएगा, इस प्रोडक्शन यूनिट पर चला जाएगा, राइट। तो ये जो इनकम जो कि जनरेट हुई थी फर्म ए से, वो पूरा घूमी, पूरी इकोनॉमी में घूमी और वापस कहाँ पर आ गई, फर्म ए पर वापस आ गई, ठीक है। This is basically circular flow of income. All right, I guess आप लोगों को जो है समझ में आ गया होगा इससे कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम हम कैसे जो है बता रहे हैं, ठीक है। नाउ ये जो तीन चीज हमने पढ़ी, पहली जनरेशन ऑफ इनकम, फिर आता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम और फिर आता है आपका डिस्पोजिशन ऑफ इनकम। इन्हें हम क्या बोलते हैं? So these are phases of circular flow of income, ठीक है। कभी भी आप लोगों के पास में क्वेश्चन आए और क्वेश्चन में ये पूछा जाए what are different phases of circular flow of income, तो आप क्या बताओगे, आप इन तीनों फेजेस को बताओगे, that is generation of income, then आता है डिस्ट्रीब्यूशन एंड then आता है डिस्पोजिशन। और कभी भी अगर सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का आपके पास में क्वेश्चन आता है तो हमेशा याद रखना कि आप डायग्राम बना कर आओ, ठीक है। और फेजेस अगर पूछे तो ये बताना है, अगर टाइप्स पूछे तो टाइप्स क्या होते हैं वो अभी हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर चीज को प्रॉपरली एक बार जो है हम प्रॉपर जो डेफिनेशंस है उसके साथ में देख लें कि जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और डिस्पोजिशन में क्या है। ऑल्सो इनके जो है अल्टरनेटिव नेम्स है, लाइक जनरेशन ऑफ इनकम को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्शन फेज कहते हैं। जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, this is the income phase. Income phase क्यों है? क्योंकि लोग यहाँ पर अर्न कर रहे हैं, ठीक है, तो ये एक इनकम जनरेटिंग या इनकम अर्निंग वाली क्या है, फेज है। उसके बाद में डिस्पोजिशन, यहाँ पर जो है एक्सपेंडिचर किया जा रहा है, इसीलिए इसे हम क्या बोल रहे हैं, एक्सपेंडिचर फेज बोल रहे हैं, ठीक है। Then comes here generation uh, phase. So in this phase firms produce goods and services with the help of factor services, ठीक है। तो जो फर्म्स है वो गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस कर रहे हैं, किसकी हेल्प से, फैक्टर सर्विसेज की हेल्प से। फिर आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज पर। तो this phase involves the flow of factor income, rent, wages, interest and profit from firm to households, ठीक है। अब ये फर्म्स टू हाउसहोल्ड्स क्या जा रहा है, जो जो फैक्टर इनकम है उसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ठीक है। फर्म ने जो है, जैसे कि हमने एग्जाम्पल ए का लिया था, तो ए से प्रोडक्शन होकर जो वेरियस फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वहां पर क्या हो रहा है, वहां पर जो है इनकम दी जा रही है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट की जा रही है। All right, then disposition phase. So in this phase the income received by factors of production is spent on goods and services produced by firm, ठीक है। तो इस फेज में क्या हो रहा है कि जो इनकम रिसीव की गई है by the factors of production वो स्पेंड की जा रही है on the goods and services जो जो कि प्रोड्यूस किसने की है, फर्म ने की है। तो इस वे से आपका जो पूरी इनकम है या जो मनी है वो सर्कुलेट होता है इकोनॉमी में, ठीक है। एक का एक्सपेंडिचर इज इक्वल्स टू सामने वाले का इनकम। ऑल राइट, यहां से डिस्ट्रीब्यूशन किया, ये प्रोडक्शन वाले के लिए क्या है, वो एक्सपेंडिचर है, इसके लिए इनकम है। फिर उसके बाद में यहां से एक्सपेंडिचर किया तो जो एक्सपेंडिचर कर रहा है उसके लिए क्या है, उसके लिए वो एक्सपेंडिचर है, लेकिन सामने वाले के लिए क्या होगी, वो सामने वाले के लिए वो हो गई आपकी इनकम, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना economics में कि expenditure of one is equal to income of another, ठीक है। देन आते हैं sectors involved in circular flow. कौन कौन से सेक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं सर्कुलर फ्लो में, उस चीज को हम लोग देखें तो अगर देखें तो चार सेक्टर्स होते हैं students, that is household sector, producing sector, government sector and rest of the world. अब जैसे ये चार सेक्टर है ना, उसी वे में हम लोग सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम को टू सेक्टर इकोनॉमी में पढ़ सकते हैं, थ्री सेक्टर इकोनॉमी में पढ़ सकते हैं एंड फोर सेक्टर इकोनॉमी में पढ़ सकते हैं। लेकिन आपके सिलेबस के हिसाब से हमें चलना है, तो आपके सिलेबस के हिसाब से हमें सिर्फ और सिर्फ टू सेक्टर इकोनॉमी में जो है इस चीज को स्टडी करनी है, ठीक है। जब हम टू सेक्टर इकोनॉमी की बात करेंगे तो हमेशा याद रखना ये दोनों सेक्टर्स आएंगे, that is household sector and producing sector, जिसे हम in short households and firms कहते हैं, ठीक है। जो आपका government sector and rest of the world है, इसका बस आपको मतलब पता होना चाहिए, इसके अपार्ट हमें इससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में जो है इनका कोई भी रोल हमें नहीं देखना है। All right, now who are household या हाउस होल्ड सेक्टर में कौन लोग आते हैं? So it is engaged in the consumption of goods and services and is also the provider of factor services, ठीक है। तो जो हाउस होल्ड सेक्टर है वो एंगेज्ड होता है किसमें, जो गुड्स एंड सर्विसेज है उनके कंजम्पशन में। ऑल्सो जो हाउस होल्ड सेक्टर है वो फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करता है। हाउस होल्ड सेक्टर के बिना याद रखना प्रोडक्शन प्रोसेस नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? बिकॉज हाउस होल्ड सेक्टर ही है जो कि फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जो कि हेल्प करती है प्रोडक्शन में, ठीक है।
देन आते हैं प्रोडक्शन या प्रोड्यूसिंग सेक्टर पर, जिसे कि हम फर्म्स कहते हैं। So it is engaged in production of goods and services, it is also referred to as firms. ठीक है, जो प्रोड्यूसिंग सेक्टर है वो किसमें एंगेज्ड है, जो production of goods and services है उसमें, और इसे हम फर्म्स भी कहते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर पर आते हैं फिर। So it is engaged in such activities which are related to taxation and subsidies as well as consumption and production. देखो जो गवर्नमेंट सेक्टर होती है स्टूडेंट्स, उसे आप देखोगे कि government at a time consumer है, at a time government producer भी होती है। ठीक है, हम लोग जो है वेरियस गवर्नमेंट ओन्ड एंटरप्राइजेस भी देखते हैं, तो उस टाइम पर गवर्नमेंट क्या है, प्रोड्यूसर है। जब government goods and services consume करती है तो वो क्या बन जाती है, वो बन जाती है कंज्यूमर। तो गवर्नमेंट जो है वो प्रोड्यूसर भी होती है और वो कंज्यूमर भी होती है, डिपेंडिंग कि वो क्या फंक्शन परफॉर्म कर रही है। उसके बाद में, अ, जो है, अ, जो गवर्नमेंट है that is related to taxation and subsidies. ठीक है, टैक्सेशन, सब्सिडीज, ये सारी चीजें जो है ये गवर्नमेंट से ही होती है। ऑल राइट, देन उसके बाद में आते हैं rest of the world. Rest of the world मतलब कि क्या, जो आपका पूरा फॉरेन सेक्टर है that is rest of the world, जहां पर हमारा रिलेशन क्या रहेगा, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट वाला। ठीक है, so it engaged in, it is engaged in exports and imports. All right, so I guess ये जो चारों सेक्टर्स है ये क्लियर है। देन उसके बाद में आते हैं टाइप्स ऑफ सर्कुलर फ्लो पर। ठीक है, अब types of circular flow and phases of circular flow याद रखना कि अलग-अलग है। जब हम टाइप्स ऑफ सर्कुलर फ्लो की बात करते हैं तो इसमें दो टाइप के होते हैं, first is the real flow and second is the money flow. सबसे पहले रियल फ्लो को देखते हैं। रियल फ्लो की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर जो है टर्म याद रखना है, that is this is a kind of barter exchange. ठीक है, आई गेस बार्टर एक्सचेंज आप लोगों ने आपकी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है और आप लोग जानते हो कि बार्टर एक्सचेंज क्या होता है। बार्टर एक्सचेंज जो है वो किस टाइप का एक्सचेंज है, that is goods to good exchange. ठीक है, यहाँ पर मनी का एक्सचेंज नहीं होता है, राइट। बार्टर एक्सचेंज में मनी जो है वो हम एक्सचेंज नहीं करते हैं, हम गुड टू गुड क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। एक पर्सन ने कुछ गुड दिया है, सामने वाले ने दूसरा गुड दे दिया। All right, this is barter exchange. Same way में रियल फ्लो में मनी का कोई रोल नहीं है। ठीक है, रियल फ्लो में बार्टर एक्सचेंज वाला फिनोमेना मैं आपको बता रही हूँ ना, इसलिए क्या याद रखना है कि रियल फ्लो में मनी का कोई रोल नहीं है। यहाँ पर फर्म्स और हाउस होल्ड्स के बीच में मनी सर्कुलेट नहीं करता है। तो फिर क्या सर्कुलेट करता है, ये एक क्वेश्चन आएगा। तो देखो जब हम हाउस होल्ड्स और फर्म्स की बात कर रहे हैं तो वी नो हाउस होल्ड्स जो है वो क्या है, वो एक तो कंज्यूमर्स हैं, ऑल्सो ये फैक्टर सर्विसेज क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं।
ठीक है, this is provider of factor services. ये दो चीजें हमें पता है, ठीक है। फर्म्स का क्या काम है? फर्म्स का काम है प्रोडक्शन करना। अब एक सिंपल सा लॉजिक, अगर फर्म्स को प्रोडक्शन करना है तो उन्हें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की जरूरत है, ठीक है, या फिर वो से कि फैक्टर सर्विसेज जो है वो उन्हें लेनी पड़ेगी तभी वो प्रोड्यूस कर सकेंगे। तो वो कहाँ से जो है इन फैक्टर सर्विसेज को लेंगे? ये हाउस होल्ड से, बिकॉज हाउस होल्ड ही तो हैं जो कि फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। ऑल राइट, तो फैक्टर सर्विसेज जो है वो यहाँ से प्रोवाइड की जाएगी। इन्होंने अपनी फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड की तो उसकी वजह से क्या हुआ? प्रोडक्शन हो गया। अब फर्म क्या प्रोडक्शन करके वो जो भी प्रोड्यूस गुड्स है वो खुद ही के पास रखेंगी क्या? नहीं, खुद के पास रखने के लिए तो इतना प्रोडक्शन किया नहीं। उन्होंने प्रोडक्शन क्यों किया? ताकि लोगों के वांट्स फुलफिल हो सके। ऑल राइट, तो अब अल्टीमेटली इस प्रोड्यूस्ड गुड को उन्हें जो है किसी को देना रहेगा, राइट। अब एक चीज सिंपल याद रखना, जब भी आप सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम को पढ़ रहे हो तो इसमें आपको याद रखना है कि दो ही सेक्टर्स में हमें पढ़ना है, that is firms and households में, ठीक है, कोई तीसरा सेक्टर नहीं लाना है। और इस चीज को और सिंप्लीफाई करने के लिए आपके सिलेबस में जो है 3 सेक्टर एंड 4 सेक्टर को वैसे भी जो है नहीं इंक्लूड किया गया है। तो आपको बिल्कुल स्पेसिफिकली याद रखना है कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में सिर्फ और सिर्फ दो सेक्टर हैं, that is households and firms, ठीक है। तो अब ये जो प्रोड्यूस्ड गुड्स हैं इनका क्या किया जाएगा? इनका जो है इन्हें जो है दे दिया जाएगा टू हाउस होल्ड्स, ठीक है। हाउस होल्ड्स क्या है? कंज्यूमर्स भी हैं। और ऑब्वियस सी बात है कि जब हाउस होल्ड्स अपनी फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे तो हाउस होल्ड फर्म्स को फ्री में थोड़ी ना फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, वो फर्म्स से इन रिटर्न क्या चाहेंगे? किसी काइंड का जो है कोई भी काइंड से जो है उन्हें रिटर्न मिले। अब यहाँ पर हम बोल रहे हैं मनी नहीं है, मनी नहीं है तो उन्होंने जो गुड्स बनाए हैं वही सेल कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो इन्होंने फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड की, इसके बदले में फर्म्स ने इन्हें क्या दिया है? फर्म्स ने इन्हें गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड किए। तो इस वे से जो है आपका जो <coughs> सॉरी इस वे से जो है आपका जो पूरा सर्कल है वो क्या होता है, वो कंप्लीट होता है। और इसमें मनी का कहीं से कहीं तक जो है इन्वॉल्वमेंट नहीं है। इस टाइप के फ्लो को आप क्या कहोगे? रियल फ्लो, ठीक है, जहां पर मनी का रोल नहीं है। अगर हम इसका ग्राफ भी देखें तो देखो हाउस होल्ड्स ने प्रोवाइड की है factor services like land labour ETC, और फर्म्स ने क्या प्रोवाइड किया है? गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है, टू हाउस होल्ड्स। अब इसकी एक बार डेफिनेशन भी पढ़ लेते हैं। So real flow refers to the flow of factor services from households to firms and the corresponding flow of goods and services from firms to household, ठीक है। हाउस होल्ड से फर्म पर क्या गया है? फैक्टर सर्विसेज, और इसके against corresponding flow of goods and services कहां से कहां तक? फर्म्स से हाउस होल्ड तक, ठीक है।
Also known as physical flow. Real flow को हम फिजिकल फ्लो के नाम से भी जानते हैं। अल्टरनेटिव नेम याद रखना है, ठीक है। अल्टरनेटिव नेम से जो है कभी-कभी आप लोगों के पास में क्वेश्चंस आ जाते हैं। ऑल्सो कभी-कभी ये होता है कि आप लोगों से डिफरेंशिएशन पूछा जाए तो डिफरेंशिएशन में जो है ना ये अल्टरनेटिव नेम्स हमें हेल्प करते हैं। जब हमें कोई भी कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि हम क्या बेसिस पॉइंट बनाए तो हम जो है यही बना देते हैं कि अच्छा ऑल्सो नोन एज करके लिख दो और ये हमारा एक बेसिस पॉइंट बन जाता है। इसलिए अल्टरनेटिव नेम्स जो है वो याद होने चाहिए हमें हमेशा, ठीक है। So real flow is also known as physical flow. अब आते हैं मनी फ्लो पर। अब देखो रियल फ्लो में हमने क्या बात की थी कि मनी जो है वो कहीं से कहीं तक फ्लो नहीं हो रहा है। मनी फ्लो जैसे कि उसका नाम ही बोल रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर जो है मनी का सर्कुलेशन होने वाला है। देखो जो चीज है ना, ये जो पर्टिकुलर चीज पड़ी है ये फिक्स कर लो अपने माइंड में, ये ऐसे ही चलने वाला है बस। अब इसमें क्या हो जाएगा, मनी ऐड हो जाएगा। जैसे कि हाउस होल्ड्स ने अपनी फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड की है फर्म्स को, तो firms in return goods and services provide नहीं करेगी, फर्म्स इन रिटर्न जो है इन्हें फैक्टर इनकम प्रोवाइड करेगी। और अगर फर्म्स दे रही है तो फर्म के लिए ये पेमेंट है, इसलिए हम इसे फैक्टर पेमेंट कह सकते हैं। मतलब कि फर्म्स से हाउस होल्ड क्या गया है, यहाँ से यहाँ तक मनी गया है, ठीक है। एंड then उसके बाद में हाउस होल्ड उस मनी का क्या करेगी, कंजम्पशन पर्पस के लिए यूज करेगी, दैट मींस वो स्पेंड करेगी। तो अब जो है हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर इनकर करने वाली है एंड वो मनी वापस किसके पास चला जाएगा, फर्म्स के पास में। तो यहाँ पर जो है हम क्या लिख सकते हैं, एक्सपेंडिचर लिख सकते हैं। ऑलराइट, इस एक्सपेंडिचर के बदले में फर्म्स ने क्या दिया है, गुड्स एंड सर्विसेज दे दिए। ऑलराइट, तो यहाँ पर क्या हो गया, मनी का फ्लो हो गया। कंसेप्ट वही सेम है, बस अब यहाँ पर जो एक रियल लाइफ आज की डेट में जो चलता है कि अच्छा हमने किसी के लिए काम किया है तो हमें इन रिटर्न मनी मिलेगा, फिर हम उस मनी को स्पेंड कर सकते हैं on various goods and services, ठीक है। तो बस वही चीज जो है वो आपको यहाँ पर बतानी रहेगी। ऑल राइट, देखो I guess ये चीज यहाँ से बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि ऐसे याद रखना है। ऐसा नहीं है कि आपको जो है जितने टाइप्स ऑफ सर्कुलर फ्लो है उतने अलग-अलग याद रखना है। एक अगर आपको पता है तो आपका जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है वो पूरा कंसेप्ट आप आराम से समझ जाओगे। यही सेम चीज जब अभी हम लोग देखेंगे हमारा टू सेक्टर इकोनॉमी में, तो यही सेम चीज वहाँ पर भी अप्लाई होगी, ठीक है। So money flow refers to the flow of factor payments. देखो किसका फ्लो हो रहा है, फैक्टर पेमेंट्स का फ्लो हो रहा है from firms to household for their factor services and corresponding flow of consumption expenditure from households to firms for purchase of goods and services produced by the firms. ठीक है, तो जो मनी फ्लो है वो क्या है, that refers to the flow of factor payment. एक साइड से फर्म्स और इनसे क्या गया है, फैक्टर पेमेंट गया है। इनकम बोलेंगे अगर हम हाउस होल्ड के प-, जो है रिस्पेक्ट में बोल रहे हैं, और अगर हम फर्म्स के रिस्पेक्ट में बोलेंगे तो हम उसे पेमेंट बोल देंगे। ठीक है, तो यहाँ से जो है फैक्टर इनकम गई in the form of rent, wages, interest and profit. Household से क्या गया है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर गया है, that is payment for goods and services. All right, this is also known as nominal flow. इसे हम जो है नॉमिनल फ्लो भी कहते हैं। ऑल राइट, जो आपका मनी फ्लो है that is also known as nominal flow. तो आपका जो रियल फ्लो है students that is known as physical flow, and जो आपका मनी फ्लो है that is known as nominal flow. Okay, then आते हैं circular flow in a simple economy, that is two sector economy. हमें थ्री फोर नहीं पढ़ना है, इसलिए हम सिर्फ टू सेक्टर इकोनॉमी को पढ़ते हैं और जो सर्कुलर फ्लो वाला कंसेप्ट है उसे कंप्लीट करते हैं। तो जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है in a simple economy that is two sector economy में, so a simple economy assumes the exercise of only two sector, that is household sector and the firms sector. ठीक है, households are the owners of factor of production and consumers of goods and services. Firms produce goods and services and sell them to the household. It is the simplest form of closed economy in which there is no government sector and foreign trade. ठीक है, अब देखो कंसेप्ट वही है, सेम चीज है, जो अभी तक हम लोगों ने रियल फ्लो और मनी फ्लो को अलग-अलग पढ़ा है, उस सबको एक साथ में कंबाइन कर कर एक फिगर में बता दोगे तो आपका जो circular flow of income in simple economy है, या फिर we can say circular flow of income in two sector economy है, ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, देखो वही चीज मैं आपको यहाँ पर शो भी कर दूँगी with the help of diagram. Now in order to make our analysis simple, we take some assumptions. अब कुछ assumptions हमें लेने हैं, वो क्या-क्या assumptions है वो देख लें। There are only two sectors in the economy, that is households and firms. ठीक है, हमें assume करना है कि सिर्फ और सिर्फ दो sectors ही हैं economy में, और वो दो sectors हैं households and firms. इसके अलावा कोई भी third sector जो है वो operate नहीं करता है economy में। It means there is no government and foreign sector. ठीक है, then household sector supplies factor services only to firms and the firms hire factor services only from households. ठीक है, जो household sector है वो अपनी factor services supply करते हैं सिर्फ और सिर्फ firms को, और किसी को नहीं करते हैं। These are assumptions. ठीक है, तो वो सिर्फ और सिर्फ जो है firms को अपनी factor services provide करते हैं। Also जो firms हैं वो फैक्टर सर्विसेज को हायर करती है सिर्फ और सिर्फ हाउस होल्ड से। ठीक है, हाउस होल्ड के अलावा और कहीं से जो फर्म्स हैं वो फैक्टर सर्विसेज नहीं हायर कर सकती है। ठीक है, Firms produce goods and services and sell their entire output to the households, ठीक है। जो फर्म्स हैं वो गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करती है और पूरा का पूरा जो उनका आउटपुट है, ठीक है, एंटायर आउटपुट जो है वो सेल कर दिया जाता है टू हाउस होल्ड्स। हाउस होल्ड्स जो है वो फैक्टर इनकम रिसीव करती है for their services and spend the entire amount on consumption of goods and services, ठीक है। जो फर्म, सॉरी, जो हाउस होल्ड्स हैं उन्होंने जितनी भी फैक्टर इनकम रिसीव की है वो एंटायर इनकम जो है वो स्पेंड कर दी जाएगी on the consumption of goods and services. That means no kind of saving, no kind of investment, ठीक है। जितना मनी उनके पास में आया है वो पूरा स्पेंड करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने में। और गुड्स एंड सर्विसेज कौन बना रहा है? फर्म्स बना रही है, ठीक है। So there are no savings in the economy, that is neither the household save from their income nor the firms save from their profit, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कोई सेविंग्स भी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि फर्म्स ने सारा का सारा जो अपनी, जो वी वुड से कि उनके पास में जितना भी मनी आया था वो in the form of factor income किसको दे दी? हाउस होल्ड्स को दे दी। हाउस होल्ड के पास में जितनी इनकम आई वो उन्होंने एंटायर इनकम क्या कर दी है? सेल आउट कर दी है, ठीक है। नॉट सेल आउट सॉरी, वो उन्होंने एंटायर इनकम जो है वो स्पेंड कर दी है, ठीक है, on goods and services. All right, तो यहाँ पर जो है कोई सेविंग्स भी नहीं होगी, ठीक है। अब इसका जो डायग्राम है या वी वुड से कि जो इसका फ्लो चार्ट काइंड ऑफ है वो हम देखें तो one side we have taken firms, one side we have taken households. Households क्या कर रहे हैं? हाउस होल्ड्स जो है वो अपनी फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं टू फर्म्स। तो इसके अगेंस्ट जो फर्म्स हैं वो फैक्टर पेमेंट प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। देखो ये हुआ रियल फ्लो आपका और ये मनी फ्लो का पार्ट है, ठीक। देन यहाँ से फर्म्स से जो है गुड्स एंड सर्विसेज आ रहे हैं और हाउस होल्ड जो है वो इस पर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेंगी, ठीक है। That means in goods and services का पेमेंट हो रहा है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे ये जो आपका आउटर वाला जो सर्कल है या जो आउटर वाला फ्लो है वो आपका मनी फ्लो है और ये जो इनर वाला है ये क्या है? ये है आपका रियल फ्लो, ठीक है। तो वही चीज जो मैंने आपको बोली कि रियल फ्लो और मनी फ्लो को कंबाइन कर दो तो आपका जो circular flow of income in two sector economy है वो हो जाएगा, ठीक। इतना सिंपल सा है आपका circular flow of income and I guess कि आप लोगों को क्लियर भी हो गया होगा। Now conclusions of circular flow of income in simple economy, जो टोटल प्रोडक्शन है that is always equal to total consumption, because यहाँ पर कोई भी काइंड ऑफ सेविंग नहीं है। जो फर्म्स है वो अपना एंटायर आउटपुट सेल कर देती है टू दी हाउस होल्ड्स, ठीक है। तो जो टोटल प्रोडक्शन है वो टोटल कंजम्पशन के इक्वल होता है। फैक्टर पेमेंट जो है वो फैक्टर इनकम के इक्वल होती है। देन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो है वो फैक्टर इनकम के इक्वल होगा। Consumption expenditure and factor income equal कैसे हुए? जितना जो है हाउस होल्ड्स को इनकम मिली है वो पूरा का पूरा स्पेंड कर देंगे, तो इसलिए हम क्या बोल रहे हैं कि कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो है वो किसके इक्वल है? फैक्टर इनकम के इक्वल है।
एंड रियल फ्लो जो है वो किसके इक्वल है, मनी फ्लो के इक्वल है, ठीक है। दैट मींस जितना भी प्रोडक्शन हुआ पूरा का पूरा जो है कहाँ जा रहा है, हाउस होल्ड्स के पास में जा रहा है। कुछ भी चीज जो है स्टॉक में नहीं रखना है, कुछ भी सेव नहीं करना है, ये सारी चीजें। इसलिए जो है ये सब कुछ, ये जो सारे फैक्टर्स है वो एक दूसरे के इक्वल बनते हैं। All right, so I guess this is clear. जो पूरा सर्कुलर फ्लो का कंसेप्ट है, आई होप सो ये क्लियर हो गया है। देन इसके जो सिग्निफिकेंस है कि आपका ये जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है ये क्या शो करता है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, ये हमें क्या बताता है। So it helps us to understand the mutual interdependence among different sectors of the economy, ठीक है। अभी हमने सिर्फ और सिर्फ टू सेक्टर में पढ़ा है, लेकिन अगर हम थ्री या फोर सेक्टर में ही पढ़ते तो हमें और ज्यादा जो है एक ब्रॉड, we would say कि एक ब्रॉड व्यू मिलता कि कैसे जो है इकोनॉमी फंक्शन करती है, कैसे इकोनॉमी में ये जो डिफरेंट, uh, सेक्टर्स है वो एक दूसरे से कैसे जो है रिलेटेड है, एक दूसरे के ऊपर कैसे डिपेंडेंट है, ये चीजें हमें समझ में आती। तो वही चीज हम बता रहे हैं कि जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है वो हेल्प करता है हमें एक म्यूचुअल इंटरडिपेंडेंस जो है वो समझने में, ठीक है। It shows the equilibrium position of the economy, ठीक है, एक इक्विलिब्रियम पोजीशन शो करता है। दैट मींस जहां पर आपकी डिमांड एंड सप्लाई इक्वल हो रही है, अगर प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन इक्वल हो रहा है तो वही चीज हम बता रहे हैं कि जो डिमांड और सप्लाई वो कहीं ना कहीं क्या हो रही है, एक दूसरे के इक्वल हो रही है, और वो एक इक्विलिब्रियम वाली जो कंडीशन है या पोजीशन है वो हमें शो कर रहा है। It helps in identifying various types of leakages and injections in the economy. अब ये जो चीज है स्टूडेंट्स, लीकेजेस एंड इंजेक्शंस, इसका मैं मतलब समझा देती हूँ, बट ये चीज हम लोग सिंपल इकोनॉमी में नहीं देखते हैं। ये हमें कहाँ पर देखने को मिलती है, जो हमारी two sector, sorry three sector, four sector economy है, वो जहां पर फाइनेंशियल मार्केट्स भी होते हैं वहां पर, ठीक है। लीकेजेस आर बेसिकली कि इनकम जो है वो आप उस सर्कुलर फ्लो से बाहर लेकर आ गए हो। किस फॉर्म में लेकर आ सकते हो, सेविंग्स के फॉर्म में। अगर आपने जो है सेव कर लिया है आपकी इनकम को, तो वो जो पर्टिकुलर पार्ट ऑफ इनकम है वो वापस जो है सर्कुलेट नहीं हो रहा है, दैट मींस वो सर्कुलर फ्लो से बाहर आ गया है, ठीक है। इंजेक्शंस क्या हो गए, इन्वेस्टमेंट हो गया, आपने जो है मनी को इन्वेस्ट कर दिया है, दैट मींस वो चीज आपके जो है प्रेजेंट सर्कुलर फ्लो से आपको मनी नहीं मिला था, बट येट आपने एक्स्ट्रा अमाउंट क्या कर दिया है, इंजेक्ट कर दिया है, तो दो हजार व्हाट इंजेक्शंस, ठीक है। तो लीकेजेस और इंजेक्शंस को समझने में और जो है उन्हें आइडेंटिफाई करने में भी हमें सर्कुलर फ्लो हेल्प करती है। It helps in estimation of national income. National income को कैसे जो है एस्टिमेट करने में हेल्प करती है, तो देखो हम लोग अगर पूरा प्रोडक्शन निकाल दें, ऑलराइट, अगर हम पूरा प्रोडक्शन निकाल दें कि कितने अमाउंट का प्रोडक्शन हुआ है, वो आपकी national income हो जाएगी। अगर मान लो इस फेज को छोड़ो, ठीक है, ये एक फेज हो गया, इसके अलावा सेकेंड फेज पर आओ जहां पर इनकम रिसीव होती है, ठीक है, दैट मींस जो डिस्ट्रीब्यूशन वाला फेज है, वहां पर अगर जो है इनकम को फाइंड आउट कर लिया जाए, जो टोटल इनकम रिसीव हुई है, अगर वो सब कुछ जो है ऐड कर लिया जाए, उसे फाइंड आउट कर लिया जाए, तो वो हमें बता देगी कि आपकी national income कितनी है। या फिर थर्ड वाला जो एक्सपेंडिचर वाला फेज है, वो भी हमें क्या शो करता है कि कितना आपने एक्सपेंडिचर किया है। आप एक्सपेंडिचर कितना करोगे, जितना आपने मनी रिसीव किया है, तो आप एक्सपेंडिचर कितना कर रहे हो, अगर सारे एक्सपेंडिचर को हम ऐड कर दें तो पूरे नेशन की कितनी इनकम है वो हमें पता चल जाएगी। तो अब ये जो प्रोडक्शन, इनकम और एक्सपेंडिचर वाला फेज है, ये तीनों चीजें आप लोग आगे देखोगे आगे आने वाले वीडियो में कि जब हम मेजरमेंट ऑफ national income की बात करते हैं तो मेजरमेंट ऑफ national income में तीन मेथड्स होती है हमारे पास में। एक होती है वैल्यू एडेड मेथड जो कि प्रोडक्शन प्रोसेस से रिलेटेड होती है, तो वो हम उठाते हैं इस वाले फेज से। एक मेथड होती है आपकी इनकम मेथड, ठीक है, वो आपके इस वाले फेज पर जो है क्या करती है, इस वाले फेज के अकॉर्डिंग वर्क करती है। और एक मेथड होती है आपकी एक्सपेंडिचर मेथड जो कि इसके अकॉर्डिंग वर्क करती है। तो ये जो आपके तीन फेजेस हैं of circular flow of income, इन तीन फेजेस से ही हमने जो है national income को मेजर करने के जो मेथड्स हैं वो बनाए हैं, ठीक है। और आप किसी भी मेथड से देख लेना, आपका आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। क्यों? क्योंकि जितना प्रोडक्शन हो रहा है उतना ही इनकम हो रही है लोगों की, और जितनी इनकम हो रही है वो पूरी क्या हो रही है, स्पेंड हो रही है, दैट मींस एक्सपेंडिचर हो रहा है। इसीलिए जो है आपके तीनों में आंसर्स क्या आएंगे, सेम आएंगे, ठीक है। तो it helps in estimation of national income. All right, I guess significance of जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है ये भी क्लियर है। अब आते हैं national income एग्रीगेट्स पर। अब देखो national income क्या है, डोमेस्टिक इनकम क्या है, और इनके वेरियस एग्रीगेट्स, दैट मींस इनसे रिलेटेड जो और भी टर्म्स हैं या इनसे रिलेटेड वी वुड से कि जो और भी मेजर्स हैं वो क्या-क्या हैं, उन सबको हम लोग देख लेते हैं। अब अगर हम लोग बेसिकली बात करें स्टूडेंट्स, तो हमारे पास में कुछ एट जो है एग्रीगेट्स होते हैं, ठीक है। इन आठों एग्रीगेट्स के बारे में हमें पता होना चाहिए, इनका मतलब क्या है। अगर मान लो किसी का भी जो है क्वेश्चन, मतलब आपके पास में कोई भी क्वेश्चन आ जाए और इनमें से किसी भी पर्टिकुलर एक एग्रीगेट से पूछा जाए कि ये क्या होता है, तो आपको उसका मीनिंग कैसे लिखना है वो सारी चीजें जो है वो पता होनी चाहिए। तो बस उसी सारी चीजों को जो है हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले gross domestic product at market price, that is GDP at MP, ठीक है, इसे शॉर्ट में जीडीपी एट एमपी बोलते हैं। देन आता है gross domestic product at factor cost. देखो जीडीपी एक ऐसा टर्म है जो आप लोगों ने पहले भी सुना होगा, ऐसे ही नॉर्मली सुना होगा कि अच्छा ठीक है जीडीपी इतना हो गया है, या GDP as compare to previous year ज्यादा है कम है, ये सारी चीजें, राइट। माइट भी सुनी होगी, माइट भी नहीं सुनी होगी, लेकिन अब सब्जेक्ट की डिमांड है कि आपको जीडीपी के बारे में पता होना चाहिए कि एक्चुअली में जीडीपी होता क्या है, ठीक है ना। देखो जब हम जीडीपी की बात करते हैं तो वो दो एस्पेक्ट्स पर कैलकुलेट किया जा सकता है, एक होता है मार्केट प्राइस पर, एक होता है फैक्टर कॉस्ट पर। Now what is this market price and factor cost? तो ये चीजें जो है ये हम लोगों ने अपने लास्ट वाले लेक्चर में देखी थी जब हम लोगों ने basic concepts of macro economics पढ़े थे तब, कि फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, मार्केट प्राइस क्या होता है, ग्रॉस का मतलब क्या होता है, नेट का मतलब क्या होता है, क्योंकि नेक्स्ट नेट आ रहा है ना, इसलिए मैंने यहाँ पर सेम बता दिया कि ग्रॉस और नेट में क्या डिफरेंस है, ये भी हम लोगों ने पहले पढ़ा था, ठीक है। तो आई होप सो कि आप लोगों ने वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा है तो वही चीज है कि आपको जो है प्रॉब्लम होगी समझने में चीजों को कि पता नहीं मैम क्या क्या बोल रही है। और मैंने भी आपको बोला है कि मैं अज्यूम कर रही हूँ कि हाँ आप लोग पढ़ चुके हो, ठीक है, मैं ये अज्यूम कर रही हूँ कि आप लोग पढ़ चुके हो, आपको पता है ये सारी चीजें क्या होती है। शॉर्ट में बता दूंगी लेकिन हम लोग बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे। So gross domestic product at market price, gross domestic product at factor cost, then comes net domestic product at market price, फिर आता है net domestic product at factor cost, ठीक है। यहां तक के जो एग्रीगेट्स हैं, ये चारों एग्रीगेट्स, इन्हें हम डोमेस्टिक एग्रीगेट्स मानते हैं, ठीक है। दैट मींस जो डोमेस्टिक लेवल पर जो एग्रीगेट्स हैं, they are GDP at MP, NDP at MP, GDP at FC and NDP at FC. अब देखो बहुत सिम-, बहुत सिंपल है इन्हें याद करना। आपको पता है gross domestic product at market price, अब जो चीज मार्केट प्राइस पर है ना सेम उसको उठा के आपको फैक्टर कॉस्ट पर भी रखना है। तो सेम हमने रखा gross domestic product factor cost पर, ऑल राइट। अब जो ये मार्केट प्राइस है इसको एज इट इज रहने दो, ये ग्रॉस को क्या कर दो, नेट कर दो, ठीक है। फिर ये फैक्टर कॉस्ट को एज इट इज रहने दो, ग्रॉस को क्या कर दो, नेट कर दो। तो इस हिसाब से आपके जो है चार एग्रीगेट्स बनेंगे। देखो अभी जो है ना ऐसे घबराना मत कि मैडम इनका मतलब तो बता ही नहीं रही है, बताऊंगी इनके हर एक पर्टिकुलर का मीनिंग आपको बताऊंगी, लेकिन पहले जो है मैं ये ट्रिक बता दूं कि आप लोगों को याद कैसे रखना है इन्हें, उनके नाम ही याद रख लो पहले, फिर उसका मतलब पर जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में आता है gross national product at market price. देखो अब क्या हुआ है, ये जो फर्स्ट वाला था इसमें यहाँ पर क्या आया था, डोमेस्टिक आया था। अब इस डोमेस्टिक की जगह पर हमने क्या ले लिया, नेशनल ले लिया। तो ये बन गया आपका gross national product at market price. Second वाला देखो क्या है, gross domestic product at factor cost है। यहाँ पर क्या किया, gross national product at factor cost. ये फिर से यहाँ पर क्या ले आए हम, नेशनल ले आए। अब सेम चीज इनका नेट भी बना दे, जो चीज ग्रॉस पर देखिए वो नेट पर देख ले, तो net national product at market price and net national product at factor cost. अब ये बीच बीच में नेशनल नेशनल आया है तो ये क्या बता रहा है कि ये है हमारे नेशनल एग्रीगेट्स, ठीक है। यहाँ पर डोमेस्टिक आ रहा था तो ये शो कर रहा था हमें कि ये है हमारे डोमेस्टिक एग्रीगेट्स, ठीक है। नाउ डोमेस्टिक इनकम और national income नाम की कुछ चीज होती है और वो ये होती है जो आपका एनडीपी एट एफसी होता है, मतलब कि ये वाला जो पर्टिकुलर एग्रीगेट है उसे हम बोलते हैं डोमेस्टिक इनकम। कभी भी आप लोगों को बोला जाए कि डोमेस्टिक इनकम फाइंड आउट करनी है तो दैट मींस आप लोगों को क्वेश्चन में एनडीपी एट एफसी को फाइंड आउट करना है, ठीक है। फिर national income पर आए तो जो एनएनपी एट एफसी होता है, मतलब कि ये पर्टिकुलर चीज जो हम लोगों ने देखी है, this is your national income, ठीक है। तो I guess कि ये एग्रीगेट्स आप लोग अच्छे से याद रखोगे कि national income का मतलब है एनएनपी एट एफसी और डोमेस्टिक इनकम का मतलब है एनडीपी एट एफसी, ठीक है। नाउ नेट और ग्रॉस में क्या डिफरेंस है? ये जो नेट और ग्रॉस हम लोग यूज कर रहे हैं इनका क्या, इनका क्या मतलब है और इनमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। देखो हमेशा याद रखना जब भी नेट और ग्रॉस की बात आ रही है ना तो इट मींस कि इनके बीच में एक फैक्टर है that is termed as depreciation. All right, जब आप किसी भी चीज को कैलकुलेट करते हो और अगर उसमें से आपने डेप्रिसिएशन को जो है कंसिडर नहीं किया है तो उसे हम बोलेंगे ग्रॉस लेवल पर है वो। लेकिन अगर आप कुछ कैलकुलेट कर रहे हो किसी भी चीज की वैल्यू और वहां पर आपने जो है प्रॉपर कंसिडरेशन प्रोवाइड किया है टू डेप्रिसिएशन, तो उस टाइम पर हम बोलेंगे कि वो है हमारी नेट वैल्यू। इन शॉर्ट, जब आपके कैलकुलेशन में आप डेप्रिसिएशन को माइनस नहीं करते हो तो वो ग्रॉस वाला प्रोडक्ट आएगा, और अगर आप डेप्रिसिएशन को माइनस करते हो तो वो आएगा आपका net product. Gross minus net is equals to depreciation, ठीक है। ये डिफरेंस है आपके ग्रॉस और नेट में। What is factor cost and what is market price? तो जब आपके गुड्स एंड सर्विसेज बने, ठीक है, प्रोडक्शन प्रोसेस में गुड्स एंड सर्विसेज बने, तो जितना कॉस्ट लगा है उस कॉस्ट को टोटल किया जाता है, तो वो जो पर्टिकुलर अमाउंट आता है that is termed as factor cost, ठीक है। और मार्केट प्राइस क्या होगा? मार्केट प्राइस वो पर्टिकुलर प्राइस है जिस पर हमें मार्केट में जो है गुड्स एंड सर्विसेज मिलते हैं। ऑब्वियसली जितना कॉस्ट लगे और जितने प्राइस पर हम खरीदते हैं उसके बीच में एक प्रॉफिट मार्जिन भी रखा जाता है, ठीक है। तो ये जो प्रॉफिट मार्जिन है ना, इसको अगर हटा दो तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। ऑल राइट, बट जो है factor cost and market price वाले क्या है हमारे पास में सिनेरियोज हैं जो कि हमें पता होने चाहिए। फैक्टर कॉस्ट की जब आपके जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में जो भी we would say कि जो प्रोडक्शन प्रोसेस में जितना भी कॉस्ट लगा है that would be the factor cost. और मार्केट प्राइस क्या हो जाएगा? मार्केट प्राइस हो जाएगा कि वो पर्टिकुलर प्राइस जिस पर हमें गुड्स मिल रहे हैं मार्केट में, that is termed as market price. ठीक है, I guess इतनी चीजें क्लियर है। अब डोमेस्टिक और नेशनल का क्या कंसेप्ट है तो वो भी हम लोग देखेंगे। अब देखो डोमेस्टिक जब भी बात की जाए तो डोमेस्टिक का मतलब है डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर चीजें हो रही हैं। ठीक है, मतलब कि डोमेस्टिक टेरिटरी में जो भी हो रहा है हम उसे कंसिडर करके इन्हें फाइंड आउट करते हैं डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स को। डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होती है उसे मैं डिटेल में यहाँ पर नहीं समझा पाऊंगी because ये थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है। ग्रॉस नेट मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट को समझाना वाज इजी इन शॉर्ट, लेकिन डोमेस्टिक टेरिटरी को हम नहीं समझ सकते हैं इन शॉर्ट में। तो अगर जो है I hope so कि आप लोगों ने मतलब वो वीडियो देखा ही है। ठीक है, सो डोमेस्टिक टेरिटरी जो है मतलब कि जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, ठीक है, ये जो चारों एग्रीगेट्स हैं जिसमें आपके डोमेस्टिक टर्म्स आ रहे हैं, it means कि इनका जो मेजरमेंट है ऑल राइट, वो किस बेसिस के, किस बेसिस पर किया गया है, डोमेस्टिक टेरिटरी के बेसिस पर किया गया है। एंड then comes यहाँ पर नेशनल, जहां पर भी नेशनल टर्म आ रहा है ना तो तब जो है आपका कैलकुलेशन नॉर्मल रेसिडेंस के जो है रिस्पेक्ट में किया जाता है। ऑल राइट, ये इन शॉर्ट में कुछ थ्योरी चीजें हैं वो आप लोगों को पता होना चाहिए। These all will help you in solving your practicals, इसीलिए मैं आपको एक एक चीज समझा रही हूँ। ठीक है, तो जब आप प्रैक्टिकल्स करोगे ना तो आपको चीजें समझ में पहले से आई हुई रहेगी, तो आपके प्रैक्टिकल्स करना ईजी हो जाएगा। सो, जब भी नेशनल प्रोडक्ट की बात करें मतलब कि हम नॉर्मल रेसिडेंस के रिस्पेक्ट में बात करेंगे, डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात हो रही है तो हम डोमेस्टिक टेरिटरी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे। ऑल राइट, now इन सब की डेफिनेशन है, मतलब कि आप लोगों से क्वेश्चन में हो सकता है पूछ लिया जाए एनडीपी एट एफसी क्या होता है, आप लोगों से हो सकता है क्वेश्चन में पूछ लिया जाए जीएनपी एट एफसी क्या होता है। ठीक है, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो क्या ये जो एट एग्रीगेट्स हैं सबकी डेफिनेशन को याद करना इजी है क्या? नहीं है, राइट right? कुछ ट्रिक्स होनी चाहिए ना याद करने की, बस ट्रिक्स मैं बता देती हूँ आप लोगों को, बस उन ट्रिक्स को फॉलो कर लो तो आप लोगों को याद रह जाएंगे। कुछ कीवर्ड्स आपको पकड़ने हैं, कीवर्ड्स आप लोगों को याद रखने हैं। कीवर्ड्स का, कीवर्ड्स के रिस्पॉन्ड में या उसके रिस्पेक्ट में आपको क्या पर्टिकुलर टर्म्स यूज करना है वो याद रख लो। फिर आप आठों में से किसी भी पर्टिकुलर जो है आपके एग्रीगेट की डेफिनेशन बना सकते हो। अगर मान लो आपके जो पर्टिकुलर एग्रीगेट आपको दिया है वो डोमेस्टिक प्रोडक्ट पर है, ठीक है, जैसे कि मैं बोलूं जीडीपी एट एफसी की बात करूं तो ये क्या है, ये डोमेस्टिक प्रोडक्ट पर है, तो मेरी जो डेफिनेशन होगी उसमें डोमेस्टिक टेरिटरी टर्म आना चाहिए। उसके बाद में अगर नेशनल प्रोडक्ट पर है, जैसे कि if I से जीएनपी की मैं बात करूं, यहाँ पर नेशनल वर्ड आया है तो उसकी डेफिनेशन में नॉर्मल रेसिडेंस आना चाहिए। उसके बाद में if it is at market price, ये फैक्टर कॉस्ट पर लिखा है, मान लो इसकी जगह पे मैं बोल दूं मार्केट प्राइस पर है, ठीक है, जीडीपी एट एमपी की बात कर रही हूँ, तो अगर मार्केट प्राइस हम बात कर रहे हैं तो फिर मार्केट वैल्यू टर्म हमें यूज करना है।
इफ फैक्टर कॉस्ट है हमारे पास में क्वेश्चन में, तो अगर ये फैक्टर कॉस्ट है तो इन दैट केस हम मनी वैल्यू जो टर्म है इसे यूज करेंगे। उसके बाद में इफ अगर ग्रॉस पर है, दैट मीन्स अगर जी है तो आप ग्रॉस लिखोगे, अगर नेट पर है, ठीक है, अगर ये एन है तो आप क्या लिखोगे, नेट लिखोगे। अब इन सारे टर्म्स को आपको कंबाइन कैसे करना है इस चीज को हम लोग समझ लें। तो मैं आपको कुछ सैंपल्स बता देती हूँ ऑफ द डेफिनेशंस कैसे लिखना है, ठीक है। तो सैंपल्स के लिए जैसे कि आया क्या, जीडीपी एट एमपी। अब जीडीपी एट एमपी में सबसे पहले हम डिकोड कर लें इसे। जी है दैट इज यहाँ पर जो है हमें यूज करना है ग्रॉस, डी है तो मतलब कि डोमेस्टिक टेरिटरी आना चाहिए, एंड एमपी है तो कौन सा प्राइस आना चाहिए, मार्केट प्राइस आना चाहिए, ठीक है। अब इन तीनों टर्म्स को यूज कर कर हमें बनानी है अपनी डेफिनेशन। देख लेते हैं, इट रिफर्स टू ग्रॉस, देखो मैं अंडरलाइन करते जाती हूँ, ठीक है। It refers to gross market value, ये भी लिख लिया हमने, ये भी लिख लिया। It refers to gross market value of all the final goods and services produced within the domestic territory of a country during a period of 1 year. फिर इसी के साथ में आ जाओ एनएनपी एट एफसी पर, जिससे कि चीजें और क्लियर होंगी। एन का मतलब आना चाहिए नेट, ये वाला जो नेशनल है, ठीक है, जो मिडिल वाला एन है उसके लिए क्या आना चाहिए, नॉर्मल रेसिडेंस, एंड एफसी पर है मतलब कि money value. It refers to net money value of all final goods and services produced by the normal residents of a country during a period of 1 year. दोनों डेफिनेशन में डिफरेंस क्या है, सिर्फ इन टर्म्स का डिफरेंस है, बाकी as it is word to word same है। तो बस आपको जो है एक दो बार आप इसे पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएँगे बाकी सारे वर्ड्स, और जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे आपको अपने आप वैसे भी समझ में आ जाएगा। लेकिन टर्म्स आप लोगों को याद रखना है कि अच्छा अगर नेट है तो आपको कौन सा टर्म यूज करना है, अगर नेशनल प्रोडक्ट है तो आपको कौन सा टर्म यूज करना है, और बस रिस्पेक्टिवली उन्हीं पर्टिकुलर टर्म्स को आपको लिख देना है। जैसे कि अब अगर मैं बोलूं आपको कि जीएनपी एट एमपी क्या होता है तो उसे हम क्या बोलेंगे, it is the gross MP पर है मतलब कि market price, it refers to the gross market price of all the goods and services produced by the national लिखा है मतलब कि produced by the normal residents of the country during a given year, ठीक है, या during a period of 1 year. All right, तो इस वे से आप किसी भी पर्टिकुलर एग्रीगेट की डेफिनेशन बना सकते हो, ठीक है। आई होप सो कि क्लियर हो गया है आप लोगों को कि आपको जो वेरियस डेफिनेशंस वो कैसे याद रखना है, ठीक। देन आते हैं relationship between four domestic concept पर। अब देखो सिंपल सी चीज है, मैंने आप लोगों को बताया कि ग्रॉस और नेट के बीच में डिफरेंस क्या है, डेप्रिसिएशन का, ठीक है। डोमेस्टिक एंड नेशनल के बीच में क्या डिफरेंस है, नेशनल बड़ा होता है तो नेशनल माइनस डोमेस्टिक में कर दूं तो ये होता है आपका NFIA, that is net factor income from abroad. Net factor income from abroad क्या होती है ये हम लोग अपने लास्ट वाले लेक्चर में देख चुके हैं। तो अगर कोई भी प्रोडक्ट आपका नेशनल पर है तो उसमें आपकी net income, net factor income from abroad included रहती है, अगर वो डोमेस्टिक पर है तो वो एक्सक्लूडेड रहती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमें जो है नेशनल से कहाँ जाना है, डोमेस्टिक पर जाना है, तो हम करेंगे नेशनल माइनस एनएफआईए, तो हमें क्या मिल जाएगा, डोमेस्टिक मिल जाएगा। ठीक है, अगर हमें डोमेस्टिक से नेशनल पर जाना है तो हम डोमेस्टिक में प्लस कर देंगे एनएफआईए, तो हमें नेशनल मिल जाएगा। उसके बाद में इसके अलावा और क्या होता है, इसके अलावा और होता है आपका एमपी और एफसी। तो एमपी और एफसी के बीच का डिफरेंस भी हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं क्या होता है in our previous chapter, sorry previous video, that is NIT, net indirect taxes. ठीक है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को कैसे निकालते हो, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडीज करके। ऑल राइट, तो इस वे से जो है आप किसी भी पर्टिकुलर एग्रीगेट को कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास में दिया है जीडीपी एट एमपी और बोला गया है कि हमें फाइंड आउट करना है एनडीपी एट एफसी, तो हम कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले यहाँ पर क्या है, ग्रॉस है, यहाँ पर है नेट, तो ग्रॉस को नेट में कन्वर्ट करो। कैसे करेंगे, ग्रॉस में से माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन को, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, नेट आ जाएगा। ठीक है, देन उसके बाद में इफ वी टेक, ये भी डोमेस्टिक पर है, ये भी डोमेस्टिक पर है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये है आपका मार्केट प्राइस पर, ये है आपका फैक्टर कॉस्ट पर, तो मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट कैसे जाएंगे, माइनस नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस करके। ठीक है, एमपी बड़ा होता है, एफसी छोटा होता है या कम प्राइस होता है as compare to market price वाला, तो यहाँ पर हमने माइनस कर दिया एनआईटी को। ऑल राइट, तो इस वे से जो है आप किसी भी एग्रीगेट पर पहुंच सकते हो अगर आपको एक एग्रीगेट पता हो तो। अब मान लो इसकी जगह पर एनएनपी एट एफसी होता तो आप कैसे कन्वर्ट करते, ये डोमेस्टिक पर है, ये नेशनल पर है, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है that is net factor income from abroad. Domestic मतलब कि जो है डोमेस्टिक में आपकी वैल्यूज कम होगी, नेशनल एक बड़ा कंसेप्ट हो गया। ऑल राइट, तो डोमेस्टिक में आप ऐड करोगे या सब्ट्रैक्ट, आप ऐड करोगे। क्या ऐड करोगे, एनएफआईए को ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, नेशनल मिल जाएगा। ठीक है, तो डोमेस्टिक में जब आप एनएफआईए को ऐड करोगे तो आपको नेशनल मिलेगा। ऑल राइट, तो इस वे से आप किसी भी पर्टिकुलर एग्रीगेट, एग्रीगेट को चेंज कर सकते हो। So GDP at MP plus NIT will give you GDP at FC. इसमें आपने माइनस किया डेप्रिसिएशन तो ये ग्रॉस जो है वो नेट में बदल गया। फिर इसमें आपने ऐड किया एनआईटी तो ये फैक्टर कॉस्ट कहां पर हो गया, मार्केट प्राइस में। इसमें आपने डेप्रिसिएशन को ऐड किया तो आपके पास में ग्रॉस आ गया, ठीक है। तो इस वे से सारी चीजें क्या है, एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। सेम वे में आपके नेशनल प्रोडक्ट्स है, ये यहाँ पर जीएनपी एट एमपी था, इसमें से एनआईटी माइनस कर दिया तो ये एफसी पर आ गया, इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया तो ये ग्रॉस जो था वो नेट में कन्वर्ट हो गया, इसमें आपने एनआईटी को ऐड किया तो ये एमपी हो गया, और इसमें आपने डेप्रिसिएशन को ऐड किया तो ये ग्रॉस बन गया। All right, so these are your four national concepts, ठीक है। I guess चारों नेशनल कंसेप्ट्स और चारों जो डोमेस्टिक कंसेप्ट्स हैं आप लोगों को क्लियर है। Then उसके बाद में आते हैं कैटेगराइजेशन ऑफ डोमेस्टिक इनकम पर। अब जो डोमेस्टिक इनकम अभी अभी हम लोगों ने पढ़ी है उसके, उसे हम कैसे कैटेगराइज कर सकते हैं उस चीज को समझते हैं। So the domestic income NDP at FC of a country is earned by both private sector and public sector. So it is divided into two such two sub parts, ठीक है। अब जो डोमेस्टिक इनकम है वो प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर दोनों के पास में जा रही है, तो इसे हमने क्या किया है, दो सब पार्ट्स में डिवाइड किया है। First one is income from domestic product accruing to private sector, ठीक है। डोमेस्टिक प्रोडक्ट की वो इनकम जो कि प्राइवेट सेक्टर के पास में आ रही हो। So it refers to that part of domestic income which accrues only to private sector. All right. अब इसका जो सेकेंड सब पार्ट है वो क्या हो जाएगा, वो पर्टिकुलर इनकम या डोमेस्टिक, अ, जो है प्रोडक्ट का वो पर्टिकुलर पार्ट जो कि किसके लिए हो, पब्लिक सेक्टर के लिए हो, ठीक है। So income from domestic product accruing to public sector, so it refers to that part of domestic income which accrues to the public और गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है। So it is further divided into two components. ये जो आपकी income from domestic product accruing to public sector है, ये फिर से जो है दो कंपोनेंट्स में डिवाइडेड है। First one is income from property and entrepreneurship occurring to the government administrative departments and savings of non-departmental enterprises, ठीक है। अब जो है वो पर्टिकुलर इनकम आ जाएगी इसमें से जो कि प्रॉपर्टी और एंटरप्रेन्योरशिप से मिल रही हो, जो कि गवर्नमेंट अक्रू कर रही हो, ठीक है। जो गवर्नमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स हैं उससे जो भी प्रॉपर्टी और एंटरप्रेन्योरशिप से जो भी इनकम उन्हें रिसीव हो रही है, मान लो कोई गवर्नमेंट का कोई भी पर्टिकुलर क्वार्टर है जो कि रेंट पर दिया गया है, ठीक है, तो उससे जो भी रेंट रिसीव हुआ, उस प्रॉपर्टी से जो भी मनी उन्हें मिला है, या कोई लैंड है गवर्नमेंट का जो कि पब्लिक, I would say कि जो हमारी जनरल पब्लिक है उसके लिए, उसके जो है यूज के लिए अगर दिया गया हो तो उससे जो भी मनी मिल रहा है, कोई गवर्नमेंट ओन्ड एंटरप्राइजेस हैं तो वहाँ से जो भी प्रॉफिट अर्न हो रहा है वो इस पर्टिकुलर सेक्शन में आ जाएगा। Then second is savings of non departmental enterprises, ठीक है, जो भी सेविंग्स की जा रही है नॉन नॉन डिपार्टमेंटल एंटरप्राइजेस के थ्रू, वो भी इसका पार्ट हो जाएंगी। That is income from domestic product accruing to public sector. अब इस पर्टिकुलर चीज के बारे में हमें सिर्फ थ्योरी में इतनी चीजें पता होना जरूरी है। उसके बाद में आते हैं हम जो income from domestic product accruing to private sector होता है उस पर, ठीक है। अब देखो एक कंसेप्ट होता है स्टूडेंट्स प्राइवेट से, प्राइवेट इनकम नाम का, ठीक है। तो प्राइवेट इनकम को फाइंड आउट करने के लिए हमें इस चीज को फाइंड आउट करना पड़ता है, इसीलिए जो है हमें इसे पढ़ना भी पड़ेगा कि जो income from domestic product accruing to private sector है वो क्या है। So NDP at FC minus income from property and entrepreneurship accruing to government administrative departments minus savings of non-departmental enterprises. देखो सिंपल सी चीज है, इसे जो है ना इतना भारी भरकम फॉर्मूला मत समझो, बहुत ही सिंपल सी चीज है। हम लोगों ने पढ़ा कि डोमेस्टिक इनकम क्या होती है, एनडीपी एट एफसी होती है। ये जो डोमेस्टिक इनकम है ये दो टाइप से हो सक, दो टाइप की हो सकती है। एक हो सकती है जो पब्लिक सेक्टर के लिए हो या जो पब्लिक सेक्टर अर्न कर रहा हो, एक हो सकती है जो प्राइवेट सेक्टर अर्न कर रहा हो। ऑल राइट, उसके बाद में पब्लिक सेक्टर जो अर्न कर रहा है उसके भी दो सब पार्ट्स होते हैं। एक है savings of non departmental enterprises वाला और एक है income from property and entrepreneurship, ठीक है। मैंने एकदम शॉर्ट में लिखा है कि ये दो पार्ट्स हो सकते हैं। अब अगर मान लो कि मुझे फाइंड आउट करना है ये पर्टिकुलर इनकम, तो मैं क्या करूंगी, इस एनडीपी एट एफसी में से इसे माइनस कर दूंगी, राइट। बस वही चीज हम लोग कर रहे हैं। ये जो, अ, income from domestic product accruing to private sector है उसमें हमने क्या किया, एनडीपी एट एफसी में से माइनस कर दिया income from property and entrepreneurship और savings of non departmental enterprises, तो हमें मिल जाएगी जो प्राइवेट सेक्टर पर, जो प्राइवेट सेक्टर की इनकम का पार्ट है from this whole domestic income. All right, I guess ये जो कंसेप्ट है ये क्लियर हो गया है। अब यहां से हमें क्या मिल गया, यहां से हमें income from domestic product accruing to private sector मिल गया है। अब इसका काम क्या है, तो इसका काम पर आ जाते हैं। क्या है इसका जो है काम आएगा प्राइवेट प्राइवेट इनकम को फाइंड आउट करने में। Now what is basically private income? So private income refers to the income which accrues to private sector from all the sources within and outside the country. ठीक है, प्राइवेट सेक्टर की कितनी इनकम हो रही है हर एक सोर्सेस से, ठीक है, टोटल इनकम की हम बात कर रहे हैं। अब वो sources with in the country हो सकते हैं, आउट ऑफ द कंट्री हो सकते हैं, कुछ भी। तो हर एक सोर्सेस से टोटल जो है प्राइवेट, अ, सेक्टर जो है वो कितना अर्न कर रहा है। प्राइवेट सेक्टर मतलब कि नॉन गवर्नमेंट वाला सेक्टर, ठीक है।
So it includes both earned, that is factor income, and unearned income, that is transfer income received by private sector, that is private enterprises plus household. Private sector में क्या आ रहा है? प्राइवेट एंटरप्राइजेस आते हैं और हाउस होल्ड्स आता है, ठीक है। तो इसमें आपका फैक्टर और ट्रांसफर इनकम दोनों आते हैं। हम लोगों ने पहले भी समझा है कि जब भी हम national income या फिर डोमेस्टिक इनकम की कैलकुलेशन करते हैं, national income या डोमेस्टिक इनकम अगर मैं कभी भी बात कर रही हूँ तो इट मींस कि इनके साथ में जो वेरियस एग्रीगेट्स हैं, जो टोटल एट एग्रीगेट्स हम लोगों ने पढ़े हैं, उन सब की बात की जा रही है, ठीक है। तो जब भी हम इनका कैलकुलेशन करते हैं तो हमेशा हम लोग सिर्फ और सिर्फ फैक्टर इनकम को इंक्लूड करते हैं, right. Only factor income is included, transfer income कभी भी जो है हम इनकी कैलकुलेशन में इंक्लूड नहीं करते हैं। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं प्राइवेट इनकम की, तो प्राइवेट इनकम में आपकी फैक्टर इनकम भी आती है और ट्रांसफर इनकम भी आती है, ठीक है। प्राइवेट इनकम जो है उसमें दोनों ही चीजें इंक्लूडेड होती हैं। All right, then private income, ये जो है फैक्टर इनकम और ट्रांसफर इनकम के क्या सोर्सेज हो सकते हैं? So there are two sources of factor income for the private sector. First source है इसका income earned within the domestic territory known as income from domestic product accruing to private sector. ये वो चीज जो कि हम लोग अभी अभी फाइंड आउट करना सीख कर आए हैं, ठीक है, कि जो है डोमेस्टिक प्रोडक्ट में जो प्राइवेट सेक्टर की इनकम है, ऑल राइट, ये आपकी फैक्टर इनकम का पार्ट होगा। ऑल राइट, देन इसके अलावा हो सकता है income earned outside the domestic territory known as net factor income from abroad, ठीक है। अब ये जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, तो डोमेस्टिक प्रोडक्ट हमें पता है डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर की बात कर रहा है, लेकिन हमने पढ़ा है कि प्राइवेट इनकम में हम रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को भी इंक्लूड कर रहे हैं, तो that means rest of the world वाला सिनेरियो भी हमें यहाँ पर लेना है। तो ये है आपका net factor income from abroad, ठीक है। तो ये जो है ये दो सोर्सेज है आपके फैक्टर इनकम के ऑफ द प्राइवेट से, प्राइवेट इनकम, ठीक है। देन उसके बाद में जो ट्रांसफर इनकम है उसके क्या सोर्सेज हो सकते हैं? So there are two sources of transfer income. First one is income received within the domestic territory. It includes national debt interest and current transfers from the government. ठीक है, और इसके अलावा एक हो सकती है income received from outside the domestic territory, that is known as net current transfers from rest of the world. ठीक है, तो इन शॉर्ट अगर हम लोग बोलें तो ये तीन क्या हो गई, ये तीन हो गई आपकी transfer income of the private sector, ठीक है, जो कि प्राइवेट इनकम का पार्ट बनेगी।
अब थोड़ा सा मतलब समझ ले, interest on national debt, current transfers from government and net current transfers from rest of the world. Interest on national debt का क्या मतलब है? देखो कभी कभी क्या होता है ना, गवर्नमेंट जो होती है वो जो जनरल पब्लिक है ना उनसे बोरो करती है मनी। अब उनसे बोरो कैसे करती है मनी? गवर्नमेंट जो है वो अपने कुछ बॉन्ड्स वगैरह जो है वो सेल आउट करती है टू जनरल पब्लिक, ठीक है, या फिर कोई नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो गए, तो इस टाइप से कोई भी जो है इंस्ट्रूमेंट्स गवर्नमेंट यूज करती है जो जनरल पब्लिक है उनसे मनी लेने के लिए या मनी बोरो करने के लिए। तो गवर्नमेंट क्या करती है, बॉन्ड्स वगैरह उन्होंने इशू किए, तो जनरल पब्लिक ने क्या किया है, जनरल पब्लिक ने उन्हें मनी दिया है। ये बॉन्ड्स को अगर किसी ने खरीदा, मान लो गवर्नमेंट ने आज एक बॉन्ड निकाला है, मतलब कि जितने भी बॉन्ड निकाले हैं दे आर टोटल अमाउंट जो है वो फिफ्टी थाउजेंड का है। अब ये फिफ्टी थाउजेंड के जो अमाउंट के जो, अ, लाइक बॉन्ड्स हैं वो लोगों ने परचेज किए, लोगों ने परचेज किए तो अल्टीमेटली ये फिफ्टी थाउजेंड जो वो गवर्नमेंट के पास में चला जाएगा। गवर्नमेंट के लिए ये क्या हुआ, ये एक काइंड से लोन है, बिकॉज गवर्नमेंट को वो मनी रिटर्न करना पड़ेगा जब भी जनरल पब्लिक उन बॉन्ड को सेल करेगी, ठीक है, तो गवर्नमेंट जो है वो उस मनी को रिटर्न करेगी। दैट मीन्स गवर्नमेंट ने उधार लिया है, लोन लिया है। नाउ एक सिंपल सी चीज है कि अगर हम, अ, लाइक कोई भी लोन लेते हैं तो उस पर हमें क्या करना पड़ता है, इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। ऑलराइट, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप शेयर्स डिबेंचर्स पर जाओ तो अगर आप शेयर्स डिबेंचर्स खरीदते हो तो इन रिटर्न आपको जो है इंटरेस्ट वगैरह भी मिलता है उस पर, ठीक है। तो सेम वे में जब गवर्नमेंट ने बॉन्ड्स वगैरह इशू किए, लोगों ने खरीदे, तो गवर्नमेंट को पैसा तो मिल गया, लेकिन अब गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट जो है वो इस पर इंटरेस्ट पे करेगी, ठीक है। गवर्नमेंट क्या करने वाली है, इस पर इंटरेस्ट पे करने वाली है। दैट मींस ये क्या है, दिस इज इंटरेस्ट पेमेंट हो रहा है ये। ऑल्सो ये हम नेशनल डेप्ट पर बोल रहे हैं, इंटरेस्ट ऑन नेशनल डेप्ट। अब नेशनल डेप्ट कैसे हुई, what is the meaning of डेप्ट? तो इसका मतलब होता है आपका एक काइंड से क्रेडिट, या फिर हम इसे लोन बोल दें, ठीक है। एकदम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो लोन बोल दें। गवर्नमेंट ने लोन किससे लिया है, गवर्नमेंट ने लोन लिया है जनरल पब्लिक से, ठीक है। अब जनरल पब्लिक से लिया है, ऑलराइट, तो वो पूरे नेशन से हम इस, इस वे में हम उसे बोल सकते हैं कि हाँ गवर्नमेंट ने जो है अपने ही नेशन से क्या किया है, लोन लिया है, तो अब वो उस पर कर रही है पेमेंट, ऑलराइट। तो उस पर्टिकुलर लोन को हमने नेम दिया है नेशनल डेप्ट और उसका payment is what, interest, alright. अगर इंटरेस्ट पे कर रही है तो, तो इसलिए जो है वो इंटरेस्ट ऑन नेशनल डेप्ट। तो इंटरेस्ट ऑन नेशनल डेप्ट जो है वो क्या है, that is a transfer payment from government. कहीं पर भी इंटरेस्ट वगैरह का पेमेंट होता है तो वो क्या है, that is transfer, alright. तो ये ट्रांसफर पेमेंट हो गया गवर्नमेंट के साइड से, और जो हाउस होल्ड सेक्टर है या जो प्राइवेट सेक्टर है, स्पेसिफिकली अगर हम लोग बोले तो प्राइवेट सेक्टर जो है वो इंटरेस्ट अर्न कर रही है, that means transfer income earn कर रही है। So that is interest on national डेप्ट। जो इंटरेस्ट ऑन नेशनल डेप्ट है वो हम प्राइवेट सेक्टर या प्राइवेट इनकम में इंक्लूड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये प्राइवेट सेक्टर की जो है ट्रांसफर इनकम का पार्ट है।
और कहीं पर इसे हम इंक्लूड नहीं करेंगे। Then current transfers from government, इसके अपार्ट गवर्नमेंट ने कोई भी काइंड ऑफ करंट ट्रांसफर्स किए हैं, या फिर net current transfers from rest of the world. अब ये नेट का मतलब क्या हो गया कि आपने कितना पेमेंट किया है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में और आपको कितना मिला है, ठीक है। तो ये फ्रॉम माइनस टू वाला जो कंसेप्ट है वो यहाँ पर अप्लाई होगा इस नेट में कि कितना जो है हमें हमारी कंट्री में या हमारे कंट्री के जो प्राइवेट सेक्टर है उसे करंट ट्रांसफर मिला है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, और कितना इन्होंने दिया है, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो निकाल कर हम बोल रहे हैं। ऑल राइट, तो अब जो है वेरियस जो कंपोनेंट्स है प्राइवेट इनकम के वो हम लोगों ने देख लिए, उन सबको अगर हम ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें प्राइवेट इनकम मिल जाएगी। तो private income is equals to income from domestic product occurring to private sector plus net factor income from abroad. यहां तक ये वाला जो पार्ट है ये दोनों, ये इसकी फैक्टर इनकम बनती है। उसके बाद में इसमें हमने क्या प्लस किया है, नेशनल डेप्ट इंटरेस्ट, ठीक है। Then current transfers from government and net current transfers from ROW, that is rest of the world. तो इस वे से जो है आपकी प्राइवेट इनकम जो है वो हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। ऑल राइट, एट प्रेजेंट हम लोग जो है न्यूमेरिकल्स नहीं करेंगे इस वीडियो में, न्यूमेरिकल्स हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। अभी जो है हम थ्योरी पार्ट को कंप्लीट कर रहे हैं। ऑल राइट, देन आते हैं पर्सनल इनकम पर। अब देखो, जब हमने प्राइवेट इनकम की बात की थी स्टूडेंट्स, तो प्राइवेट इनकम में हमने क्या देखा था कि ये कौन सा सेक्टर आ रहा है, इसमें प्राइवेट सेक्टर आ रहा है। अब ये जो प्राइवेट सेक्टर है इसके दो कंपोनेंट्स हम लोगों ने देखे, एक था प्राइवेट एंटरप्राइजेस और एक और कौन सा था, एक और था हाउस होल्ड्स। ऑल राइट, तो अब ये जो पर्सनल इनकम की हम बात कर रहे हैं ना, personal income is specifically income जो कि इन हाउस होल्ड्स की है। मतलब कि अब अगर हमें पर्सनल इनकम निकालना है तो हमें इस प्राइवेट इनकम में से ये पूरा पार्ट क्या कर देना रहेगा, माइनस करना पड़ेगा, राइट। इस प्राइवेट इनकम में से हमें माइनस करना रहेगा इस प्राइवेट एंटरप्राइज का जितना पार्ट है उसे, तब जाकर हमें क्या मिलेगा, सिर्फ जो हाउस होल्ड की इनकम होगी। और इस हाउस होल्ड की इनकम को हम क्या बोल रहे हैं, इसे हम बोल रहे हैं personal income. All right, I guess concept clear हो गया है कैसे हम वन बाय वन जो है इसे, अ, जो है तोड़ते जा रहे हैं। सबसे पहले डोमेस्टिक इनकम से स्टार्ट किया, प्राइवेट पब्लिक पर आए, फिर प्राइवेट में से प्राइवेट को निकाला, फिर प्राइवेट में से हम पर्सनल और इस पर आ रहे हैं, ठीक है। तो कैसे जो है हम चीजों को तोड़ रहे हैं, आई गेस ये चीजें आप लोगों को क्लियर है। Now personal income is the sum total of all the incomes that are actually received by households from all the sources, ठीक है। जो हाउसहोल्ड्स रिसीव कर रहे हैं सारे सोर्सेज से, सारे सोर्सेज मतलब कि विद इन द कंट्री और outside, outside the country. It includes both factor and transfer income, ठीक है। पर्सनल इनकम में भी जो है आपकी फैक्टर इनकम और ट्रांसफर इनकम दोनों आती है। जो हमारे आठ एग्रीगेट्स हैं उन्हें छोड़कर जो हम चीजें पढ़ रहे हैं उसमें फैक्टर और ट्रांसफर आ रहे हैं और बाकी उनमें जो है सिर्फ और सिर्फ फैक्टर इनकम आएगा, ठीक है।
Now personal income does not include corporate tax and retained earnings. Personal income में बेसिकली हमें करना क्या है, प्राइवेट इनकम में से माइनस कर देना है कॉर्पोरेट टैक्स को और रिटेन्ड अर्निंग्स को। अब स्पेसिफिकली इन दोनों को क्यों माइनस किया है, क्योंकि ये दोनों हैं जो कि प्राइवेट एंटरप्राइजेस से रिलेटेड रहते हैं। कॉर्पोरेट टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स मतलब कि वो पर्टिकुलर टैक्स जो कि जो फर्म्स है वो पे करती है किसे, गवर्नमेंट को। तो पेमेंट किसको हुआ है, गवर्नमेंट को हुआ है, हाउस होल्ड को नहीं हुआ है। तो दैट मींस हाउस होल्ड की इनकम हुई क्या, वो नहीं हुई, इसलिए इस चीज को यहाँ से माइनस कर दो, ठीक है। रिटेन्ड अर्निंग्स दैट मींस एक काइंड से हम बोल सकते हैं सेविंग्स जो कि फर्म्स करती है उनके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स, फ्यूचर एक्सपांशन या फ्यूचर जो भी एक्सपेक्टेशंस है उससे रिलेटेड, ठीक है। तो इसलिए रिटेन्ड अर्निंग्स जो है वो हाउस होल्ड से रिलेटेड नहीं है, इसलिए हम रिटेन्ड अर्निंग्स को क्या कर देते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं। इसीलिए हम लोग प्राइवेट इनकम में से कॉर्पोरेट टैक्स और रिटेन्ड अर्निंग्स को माइनस करते हैं तो हमें क्या मिलता है, पर्सनल इनकम मिलती है, ठीक है। सो, एक बार जो है इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो पढ़ लो, बाकी जो चीजें हैं वो मैंने आप लोगों को बता ही दी है। So private income belongs to both private enterprise and the households. However, personal income refers to that part of private income which is received by households only. Personal income does not include corporate tax as such taxes are paid by private enterprises to the government and are not received by the households. And personal income does not include retained earnings also, as they are retained by private enterprises for their future expansion and unforeseen events. इसलिए ये पर्टिकुलर जो है इसका हम लोग फॉर्मूला बनाते हैं, ठीक है। देन आते हैं डिस्पोजेबल इनकम पर। नाउ डिस्पोजेबल इनकम का मतलब क्या होता है? डिस्पोजेबल इनकम का मतलब है कि वो पर्टिकुलर पार्ट ऑफ इनकम जो कि एक्चुअली में आपके पास में बचा है, जो कि आप स्पेंड कर सकते हो अपनी मर्जी से। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल किसी भी पर्सन की मान लो इनकम है कितनी, फिफ्टी थाउजेंड की, ऑल राइट, लेकिन इस फिफ्टी थाउ-, ये फिफ्टी थाउजेंड ऑन पेपर है, बोलने के लिए फिफ्टी थाउजेंड है, जो इन हैंड इनकम आती है, let's take for an example, वो आती है फोर्टी थाउजेंड की, ठीक है। तो ये जो फोर्टी थाउजेंड है ना, दिस इज एक्चुअली में डिस्पोजेबल इनकम। फिफ्टी थाउजेंड में से जो भी टैक्सेस वगैरह हैं वो पे करने हैं, दीज आर ऑब्लिगेशंस। यहाँ पर ऑप्शन नहीं है हमारे पास में, ये ऑब्लिगेशन है, ये हम नहीं भी चाह रहे हैं तो भी हमें पे करना पड़ेगा। आप किसी भी पर्सन से पूछना जो इनकम टैक्स पे करता है, वो यही बोलेगा यार फालतू में हम पैसा भर रहे हैं, वो इतना मनी हमारा कट जाता है इनकम टैक्स में, तो कोई फायदे का नहीं है, वो हमारे तो किसी यूज में नहीं आया। कोई भी पर्सन खुश नहीं होता इनकम टैक्स पे करने से। क्यों? क्योंकि वो लगता है ना कि यार देखो वो इतना पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो हमारी सैलरी में से कट हो गया या हमारी इनकम में से कट हो गया है, ठीक है। सो वो जो है वो एक ऑब्लिगेशन है, कोई भी पर्सन अपनी मर्जी से नहीं करता है, वो तो एक जो है जो लॉ है वो बोलता है इसलिए हमें करना पड़ेगा पे।
तो इसलिए वो एक ऑब्लिगेशन है। तो इसके जैसे जो भी ऑब्लिगेशंस है, जो कंपलसरी पेमेंट्स हैं, वो करने के बाद में जो इनकम एक्चुअली में बचती है एक पर्सन के पास में, अपने हिसाब से वो स्पेंड कर सके इस पर्टिकुलर पर्पस से जब बचती है, तो उसे हम कहते हैं disposable income. That means disposable income जो है वो एक लेफ्ट ओवर इनकम है which can be spent on various goods and services according to our choice. All right, so disposable income is the amount of money that the individuals and families have available for spending or saving after they have paid their direct taxes and received any state welfare benefits. ठीक है, households, individuals, families और we can say here firms also. ठीक है, तो जो है सारे जो भी ऑब्लिगेशंस है वो पे करने के बाद में जो हमारे पास में मनी बचता है, that is disposable income. Now types of disposable income देखें तो दो टाइप्स की होती है, एक होता है आपका पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, एक होती है आपकी नेशनल डिस्पोजेबल इनकम। नाउ ये दोनों क्या है इन्हें हम लोग देख लें। तो personal disposable income, personal income हम लोग पढ़कर आए, दैट इज हाउस होल्ड से रिलेटेड इनकम। तो बस वही चीज कि पर्सनल इनकम में से जितना पार्ट आफ्टर टैक्सेस एंड उसके बाद में बचा है, दैट इज दी डिस्पोजेबल वाला पार्ट। ठीक है, so personal disposable income refers to that part of personal income which is actually available at the disposal of households. ठीक है, households के disposal के लिए available है। PDY does not include personal taxes as households need to pay direct taxes like income tax, house tax, etc. to the government. ठीक है, तो जो आपका पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम है उसमें हम पर्सनल टैक्सेस को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। किसमें से? पर्सनल इनकम में से। ठीक है, जो आपका पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम है उसमें हमने पर्सनल इनकम ली, इसमें से हमने माइनस किए पर्सनल टैक्सेस, जैसे कि इनकम टैक्स हो गया, हाउस टैक्स हो गया, जो भी आपके पर्सनल टैक्सेस है उन सबको हम माइनस करेंगे। उसके बाद में और क्या माइनस करना है, so PDY does not include miscellaneous receipts of government as these are fine small compulsory, uh, payments made by households to the government in the form of fees, fines, etc. ठीक है, तो जो वेरियस मिसलेनियस रिसीट्स है गवर्नमेंट की, किसी चीज की फाइन, किसी चीज की फीस, कहीं पर पेनाल्टी वगैरह, तो ये जो भी मिसलेनियस चीजें हैं, ठीक है, दैट मींस स्पेसिफिकली एक नहीं बोल सकते या स्पेसिफिकली ये नहीं बोल सकते कि ये होता ही होता है, इसलिए हमने उसे मिसलेनियस की कैटेगरी में डाल दिया। उसे भी हम पर्सनल इनकम में से माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, मिसलेनियस रिसीट्स ऑफ गवर्नमेंट अगर माइनस करेंगे तो हमारे पास में अल्टीमेटली आ जाएगा personal disposable income. All right, कैसे फाइंड आउट करना है, क्या मतलब होता है, आई गेस क्लियर है। देन उसके बाद में आ जाओ नेशनल डिस्पोजेबल इनकम पर। दैट मींस पूरा नेशन कितना जो है डिस्पोज ऑफ करने के लिए एक नेशन के पास में बचा है, that would be national disposable income. So national disposable income that is NDY Refers to the income which is available to the whole country for disposal, ठीक है। So it includes both factor income and transfer income. It is also known as net national disposable income, ठीक है। इसमें आपकी फैक्टर और ट्रांसफर दोनों आ रही है और इसे हम जो है नेट नेशनल डिस्पोजेबल इनकम भी कहते हैं। All right, so NDY includes net indirect taxes and net current transfers from rest of the world. ये क्या है? ये आपके ट्रांसफर इनकम वाली पार्ट है। So NDY includes net indirect taxes at it is transfer income for government and is free to use the way it likes. ठीक है, अब अब जब हम नेशनल की बात कर रहे हैं तो एक नेशन में गवर्नमेंट भी आएगी, एक नेशन में प्राइवेट सेक्टर भी आएगा, ठीक है, जिसमें कि हाउस होल्ड और प्राइवेट एंटरप्राइजेस सब है। तो ये सब बन एक ये जो है ना सब मिलकर क्या कर रहे हैं, नेशन को बना रहे हैं या national income को बनाते हैं, ठीक है। तो इसलिए नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस जो कि एक काइंड से क्या है, ट्रांसफर इनकम ऑफ गवर्नमेंट और गवर्नमेंट अपनी मर्जी से उसे यूज कर सकती है, इसलिए जो है इसे हम इंक्लूड करते हैं। उसके बाद में net current transfers from ROW, that is rest of the world. तो ये जो है as it is the transfer income of government received from abroad, ठीक है, गवर्नमेंट की भी हो सकती है, प्राइवेट सेक्टर की भी हो सकती है। All right, so net disposable income that would be, या फिर net national disposable income will be national income plus net indirect taxes plus net current transfers from rest of the world, ठीक है। यहाँ पर हमने ये क्यों लिया है, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, नेशनल डिस्पोजेबल इनकम की। दैट मीन्स मान लो हाउस होल्ड्स ने टैक्सेस पे किए लेकिन वो गवर्नमेंट ने रिसीव किया ना, तो गवर्नमेंट का अल्टीमेटली वो क्या हो जाता है, गवर्नमेंट के लिए वो एक डिस्पोजेबल इनकम के पार्ट में आ जाती है। इसलिए यहाँ पर हम ट्रांसफर इनकम्स को इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। जो भी ट्रांसफर इनकम्स है ना उसे हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं, और जो फैक्टर इनकम है वो तो यहाँ पर आ ही गई है। सो, इसलिए इसमें हमने एनआईटी को इंक्लूड किया है, प्लस जो नेट करेंट ट्रांसफर्स हैं from rest of the world उसे हमने इंक्लूड किया है, ठीक है। So NDY is equals to national consumption expenditure plus national saving. जितना कंजम्पशन हो रहा है और जितनी सेविंग हो रही है अगर सबको हम ऐड कर दें तो आपका जो है नेट नेशनल डिस्पोजेबल इनकम बन जाता है। All right, so I guess ये पर्टिकुलर कंसेप्ट भी आप लोगों को क्लियर होगा, जो आपका net dispo sorry national disposable income है ये वाला। Then when depreciation is added to the net national disposable income, we get gross national disposable income. बहुत ही क्लियर चीज है ये तो। All right, so I guess कि ये जो वेरियस एग्रीगेट्स थे हमारे, private income, personal income, net national disposable income, gross national disposable income, आपकी private income, personal income and personal disposable income, and इसके अपार्ट जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है, ये सारे कंसेप्ट्स आप लोगों को अच्छे से क्लियर आउट हो गए हैं।
अभी हमारा चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन ये पार्ट जरूर कंप्लीट हो गया है एंड I hope so कि ये पार्ट में हमने जितनी भी चीजें पढ़ी है ये सारी आप लोगों को अच्छे से क्लियर आउट हो गई है। देखो अभी जो है हमने सारी जो है थ्योरी पार्ट को यहाँ पर देखा है, प्रैक्टिकल पार्ट को नहीं देखा है। तो प्रैक्टिकल अभी बचे हैं जो कि हम लोग सॉल्व करेंगे, बट आई होप सो कि थ्योरीज जो है वो आप लोगों को अच्छे से क्लियर आउट हो गई है। ऑल्सो आई होप सो कि ये जो वीडियो था ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा एंड ऐसे ही और वीडियोस को एक्सेस करने के लिए आप लोग हमारा जो यूट्यूब चैनल है Socialschool उसे Subscribe कर सकते हैं। Also you can download Unacademy app जहां पर आपको और भी एक्सटेंडेड फीचर्स मिलेंगे, लाइक like आप लोगों के पास में चांस है रियल टाइम इंटरेक्शन करने का using chats and emojis. You can ask questions using question tab. आप लोगों के पास में जो है लाइव पोल ऑप्शंस है क्विज के लिए। Also you get a chance to win scholarship through weekly scholarship test. ये सारे जो फीचर्स हैं ये जो है अवेल करने के लिए और मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए you can use code Sakshi V. Also इसके अपार्ट आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमारा Telegram channel that is Socialschool, जहां पर आपको वेरियस अपडेट्स मिलेंगे। ऑल्सो वहां से जो है आप लोग नोट्स भी एक्सेस कर सकते हैं, प्लस अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो वो भी जो है आप लोग वहां पर पूछ सकते हैं। आई होप सो ये सारी चीजें आप लोगों को क्लियर है एंड ये जो हमारा पार्ट 2 था ऑफ national income accounting ये भी क्लियर है। Thank you.